भाई आज मेरे हाथ में फिर दैनिक जागरण अखबार है और इस दैनिक जागरण अखबार ने पूरे हंड्रेड परसेंट सच बताया है। और मैं लगातार कल से ही जब अंग्रेजी का पेपर लीक हुआ और अंग्रेजी का पेपर निरस्त हुआ तो लगातार मेरे व्हाट्सएप पर मेरे आ, कमेंट्स में बहुत सारे मैसेज आ गए कि क्या सर जी मेरा भी पेपर दोबारा होगा। ये क्वेश्चन मुझे लगता है कि लगभग लगभग पाँच हज़ार से अधिक क्वेश्चन होंगे कि क्या सर जी दोबारा पेपर होगा। तो अब इस बात में, इस क्वेश्चन में एक राज छिपा हुआ है। अब बताओ, जिन बच्चों ने पेपर दे दिया है वे बच्चे यह पूछेंगे कि क्या मेरा अंग्रेजी का पेपर दोबारा होगा, और जिन बच्चों ने पेपर नहीं दिया, स्कूल गए, एग्जाम सेंटर पर गए एग्जाम देने, वहाँ से उनके केंद्र व्यवस्थापक ने उनको सूचना दे करके वापस लौटा दिया गया कि आपकी परीक्षा आज वाली रद्द हो गई है और आज वाली परीक्षा आने वाले समय में होगी। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जो अंग्रेजी का पेपर वो निरस्त हुआ वो किस डेट को होगा और किस टाइम पर होगा, उसका डेट भी चेंज हुआ है और उसका टाइम भी चेंज हुआ, वो पूरी बात बताऊंगा। लेकिन सबसे बड़ा कन्फ्यूजन ये है कि पूरे पचहत्तर जिले के छात्रों में एक कन्फ्यूजन वाली बात लगातार दौड़ रही है। मुझे पता है कि केवल 24 जिलों के छात्रों का पेपर रद्द किया गया है, वो भी केवल अंग्रेजी का पेपर। ये चीज़ समाचार पत्रों के माध्यम से, अखबार के माध्यम से, यूपी गवर्नमेंट के ऑफिशियल ट्विटर के माध्यम से बताया गया है। और लेकिन एक अखबार की कटिंग, एक अखबार की कटिंग लगातार सोशल मीडिया पर, व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर हर जगह लगातार दौड़ रही है कि यूपी के पचहत्तर जिलों में अंग्रेजी का पेपर हुआ रद्द, जाने कब होगी इनकी दोबारा परीक्षा। तो ये जो अखबार की कटिंग लगातार आपके पास, मेरे पास, इनके उनके पास पहुंच रही है, इसका सच क्या है मैं आपको बताना चाहूँगा। किसी ने अखबार के पेज को एडिट करके अपनी तरफ से उसमें लिख दिया गया है, लिख दिया गया है कि 24 जनपद की जगह पर उसने 75 जनपद लिख दिया है। या तो इसको एक मिस्टेक माना जाएगा या तो एक इसको एक चालबाजी जालसाजी माना जाएगा। तो ओवरऑल आप मेरी वीडियो देख करके इस वीडियो का क्या निचोड़ निकालेंगे, मैं दो फैक्ट आपको बताने वाला हूँ यूपी बोर्ड एग्जाम को लेकर के। दो फैक्ट क्या, पहला कि किस किस जनपद में परीक्षा दोबारा होगी, यानी कौन कौन से ज़िले की जो परीक्षा है वह रद्द कर दी गई है, और ये भी बताऊंगा कि यह रद्द की गई परीक्षा किस डेट को और किस टाइम पे होगी। मैं उसके लिए आपको बता देता हूं। देखिए ध्यान से सुनिएगा पूरा इत्मीनान से। जिन जनपदों में अंग्रेजी का पेपर रद्द किया गया है उन जनपदों का नाम है, आप ध्यान से सुनिएगा, कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए किसी भी छात्र को। हम्म, तो बलिया, चित्रकूट, अलीगढ़, एटा, प्रतापगढ़, शामली, बागपत, गोंडा, उन्नाव, बदायूं, आगरा, जालौन, सीतापुर, मैनपुरी, महोबा, ललितपुर, मथुरा, गोरखपुर, गाजियाबाद, अम्बेडकर नगर, आजमगढ़, शाहजहांपुर, कानपुर देहात, वाराणसी, इतने जिलों में अंग्रेजी का पेपर दोबारा होगा।
कुछ स्कूल पर तो पेपर बांट दिया गया था, लेकिन बहुत सारे स्कूल पर पेपर नहीं हुआ। बच्चे परीक्षा देने केंद्र पर आए, वहाँ से उनको लौटा दिया गया सूचना दे करके। और इन जिलों के अलावा, इन 24 जिलों के अलावा बाकी जो ज़िले हैं उनमें उनका पेपर पूरा हुआ है और उनका पेपर दोबारा नहीं होगा। मुझे आपसे बहुत सारा मैसेज मिला था कि क्या सर जी मेरा अंग्रेजी का पेपर हो गया है, क्या वो पेपर दोबारा होगा? तो जिन बच्चों ने पेपर दिया है उनका पेपर दोबारा नहीं होगा। लेकिन वे बच्चे, अगर आप इन 24 जिलों में से किसी भी ज़िले के हैं जो मैंने आपको बताया है, तो आपका पेपर दोबारा होगा। लेकिन इन 24 जिलों के अलावा अगर बाकी ज़िले के हैं तो आपका पेपर नहीं होगा, आपका वही पेपर माना जाएगा जो पेपर आपका कल वाली डेट में हुआ था। तो ये रहा आपके कन्फ्यूजन का जवाब। और दूसरी बात मैं आपको बताता हूँ कि जिन जनपद में 24 तारीख वाला पेपर निरस्त हुआ है, 24 तारीख नहीं सॉरी 30 तारीख वाला पेपर निरस्त हुआ है, वह पेपर अब 13 अप्रैल को सुबह वाली पाली में 8 बजे से होगा। एक बार रिपीट करता हूँ, जिन जिन छात्रों का अंग्रेजी का पेपर रद्द हुआ है वह पेपर 13 अप्रैल को सुबह वाली पाली में 8 बजे से होगा। तो ये थी आपके लिए ओवरऑल एक जानकारी। लेकिन चलते चलते मैं आपसे ये भी कहना चाहूँगा कि आप मेरी वीडियो के साथ बने रहिए, सटीक जानकारी, सही जानकारी आपको मिलती रहेगी। और अगर हाँ, गणित विषय में आपको किसी तरह से कोई दिक्कत आ रही है या आप पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करोगे इसके बाद, तो डिस्क्रिप्शन में गूगल फॉर्म दिया हुआ है, उस फॉर्म को भरिए, मेरी टीम आपको कॉन्टैक्ट करेगी और आपको पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो उपलब्ध करवा देगी। तो ज़रूर आप फॉर्म भरिए। और हाँ, अफवाह वाली खबरों से दूर रहिए और उन लोगों की वीडियो पर बिल्कुल यकीन मत कीजिए जो लोग अपना चेहरा सामने से नहीं दिखाते हैं, जो लोग ये केवल फोटो इधर उधर घुमाते रहते हैं, तमाम बातें बताते रहते हैं, तो उन लोगों की वीडियो देख करके आप गुमराह मत होइएगा। मेरी आपसे यही अपील है। अखबार की कटिंग का सच क्या है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने खुद दैनिक जागरण अखबार हाथ में लिया है और इसमें जो चीज़ें दी गई हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर ध्यान से देख लीजिएगा, मैं आपको स्क्रीनशॉट भी दिखा दूंगा। तो कुल मिला जुला करके कुछ लोग ऐसे हैं जो सोशल मीडिया पर मात्र और मात्र मजाक करने के लिए किसी के भविष्य के साथ कितना बड़ी घटना घट सकती है या किसी के दिल पर कितनी बड़ी चोट आ सकती है या किसी के साथ कौन सी घटना कब हो सकती है, उससे उनका कोई लेना देना नहीं है। बस वो पा गए मटेरियल और उसको एडिट करके, छेड़छाड़ करके, उसकी शक्ल बिगाड़ करके लोगों के बीच में पहुंचा दे रहे हैं। और जिससे आप जैसे भोले भाले छात्र, पढ़ाई करने वाले छात्र जो इन सारी चीज़ों से अनभिज्ञ हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में ज़रा सी भी जानकारी नहीं रखते हैं, आप जैसे लोगों को तकलीफ होता है। तो आप जैसे लोगों की इस कन्फ्यूजन को और इस तकलीफ को दूर करने के लिए मैं कोशिश करता हूं कि हर एक चीज़ सही सही बताऊं और आप लोगों को किसी तरह से गुमराह होने से बचाता रहूं। बाकी जो बातें हैं मैं आपको अगली वीडियो में बताऊँगा।